नमस्कार, मैं कावेन चौहान और आप देखना शुरू कर चुके हैं खास खबर। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के गढ़ में Bjp लगातार सेंधमारी कर रही है। आए दिन TMC नेताओं के इस्तीफे की खबर आ रही है। अब एक और बड़ा फायदा हुआ है Bjp को, तो वहीं TMC को हुआ है भारी नुकसान। आपको बता दें, राज्यसभा में बजट सत्र के दौरान TMC के सांसद ने इस्तीफे का ऐलान किया है। दिनेश त्रिवेदी ने पार्टी से निकलने का बन बना लिया है। आपको बता दें, दिग्गज नेता माने जाते हैं दिनेश त्रिवेदी। आखिर क्या वजह रही कि सांसद दिनेश त्रिवेदी को इस्तीफा देना पड़ा और इससे किसको होगा कितना फायदा, देखें इस रिपोर्ट में। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को बड़ा झटका लगा है।
के जीवन
तृणमूल कांग्रेस के राज्यसभा सांसद दिनेश त्रिवेदी ने सदन में इस्तीफे का ऐलान किया है।
से अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनाई दे।
उनके Bjp में शामिल होने की संभावना है।
सर, मेरे जीवन में भी आज ऐसी ही
सांसद दिनेश त्रिवेदी ने राज्यसभा में कहा, मैं आज यहां से इस्तीफा दे रहा हूं।
मैं यहाँ बैठकर सोच रहा था
इस पर उपसभापति ने कहा, इसके लिए एक अलग से प्रक्रिया है। केंद्रीय मंत्री रह चुके त्रिवेदी ने कहा, मुझसे अब देखा नहीं जा रहा, मुझे घुटन महसूस हो रही है।
देश के लिए सबसे सर्वोपरि होता है देश।
मेरी आत्मा मुझसे आज यह कह रही है, यहां बैठे बैठे आप चुपचाप रहो।
दिन पहले माननीय बस दो दिन माननीय प्रधानमंत्री और गुलाम नबी आजाद एक सत्ता विपक्ष पर अपनी भावना देश आज
आज मैं देश के लिए, बंगाल के लिए अपना इस्तीफा दे रहा हूं। उन्होंने आगे कहा, जिस तरह से बंगाल में हिंसा हो रही है, मुझे यहां बैठे बैठे बहुत अजीब लग रहा है कि मैं क्या करूं। असल में हम जन्मभूमि के लिए ही यहां हैं। I am very grateful to my party for sending me here.
ऐसी घड़ी आई है। जब रेल मंत्री थे सर, उस दिन भी मेरे जीवन में एक ऐसी घड़ी आई
आपको बता दें, तृणमूल कांग्रेस के नेता दिनेश त्रिवेदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ कर रहे हैं। कुछ साल पहले भी उनके Bjp में शामिल होने की अटकलों ने जोर पकड़ा था।
जब निर्णय करना पड़ा कि देश बड़ा है, बड़ा है,
केंद्र सरकार में रेल मंत्रालय संभाल चुके त्रिवेदी की बात करें तो वे तृणमूल के उन संस्थापक सदस्यों में से हैं जिन्होंने 16 साल पहले तृणमूल पार्टी बनाई थी।
मेरे गुरुजन, मेरे मेरे हाँ, दो मिनट सर, मेरे हम ज्यादा नहीं कभी जानता हूँ पर्सनली, पर मेरे सर गुरुजन, मेरे माँ बाप जब मुझे मेन पार्लियामेंट का अवार्ड मिला था तब भी मैंने ये कहा कि मुझे उस लायक बनाए।
9 साल पहले ममता बनर्जी ने त्रिवेदी के साथ क्या किया? एक समय दिनेश त्रिवेदी ममता बनर्जी के करीबियों में शामिल थे, इसलिए यूपीए सरकार के दूसरे कार्यकाल में उन्हें ममता की जगह TMC कोटे से रेल मंत्री बनाया गया था। वह कुछ ही महीने रेल मंत्री रहे थे, लेकिन 2012 में तब के हिसाब से बहुत ही बोल्ड रेल बजट पेश करके उन्होंने पूरे देश को चौंका दिया।
आज भी जब देखते हैं कि देश की क्या पूरी दुनिया हिंदुस्तान की तरफ वो उनका था, दुनिया देख रही थी कि किस प्रकार हिंदुस्तान आगे बहुत अच्छी तरह आप सबने मिलकर, प्रधानमंत्री ने बताया कि एक सौ मगर नेतृत्व उनका।
लेकिन वह रेल बजट TMC को लोक लुभावन नीतियों पर खरे नहीं उतरे और यही दिनेश त्रिवेदी की सबसे ऐतिहासिक राजनीतिक गलती साबित हुई। उनकी गलती ये थी कि अपने पहले ही बजट में उन्होंने रेल किराया बढ़ाने की घोषणा की। हालांकि रेल किराए में मामूली इजाफा हुआ था, लेकिन ममता को यह कतई मंजूर नहीं था।
सर, कहने का मकसद यही है कि जिस प्रकार से वायलेंस हो रहा है
त्रिवेदी को पार्टी ने इस्तीफा देने को कहा, लेकिन वह लिखित आदेश पर अड़ गए।
हमारे जिस प्रकार से लोकतंत्र में भी हो, तो मुझे यहाँ बैठे बड़ा अजीब लगा कि मैं करूं क्या।
जानकारी के मुताबिक तब ममता ने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह से कहा कि अगर त्रिवेदी पद नहीं छोड़ते तो उन्हें उनको हर हाल में कैबिनेट से बर्खास्त करना होगा।
हम आते हैं देश से जहां रविन्द्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, खुदीराम और वो जो जो कविता होती है ना कि यहाँ बैठे बैठे यदि आप चुपचाप रहो, और कुछ नहीं कह सकते हो, उससे अच्छा है कि यहाँ से आप त्याग पत्र दो और जाके बंगाल की
आखिरकार त्रिवेदी और यूपीए सरकार को बनर्जी के दबाव के आगे सरेंडर करना पड़ गया। त्रिवेदी के दिल में आज भी वह जख्म हरे हैं कि वो जो बजट उन्होंने पेश किया उस पर संसद में चर्चा से पहले ही उन्हें सरकार से बेआबरू कर कर निकाल दिया गया।
मैं इस इसके लिए भी इसके लिए ड्यू प्रोसेस है माननीय चेयरमैन साहब को आप माननीय चेयरमैन साहब को मान मान
भूमि में लोगों के साथ रहो। सर, निमंत्रण बहुत ही नमन निमंत्रण के साथ कहता हूँ, मैं आज यहाँ से इस्तीफा दे रहा हूँ और देश के लिए, बंगाल के लिए हमेशा हमेशा जिस प्रकार काम करता रहा, काम करूँगा।
मा, माननीय सदस्य इस इसके लिए भी एक ड्यू प्रोसेस इसके लिए भी एक ड्यू प्रोसेस है।
आपने मुझे समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
माननीय चेयरमैन साहब को आप लिखित।
माहौल तो ऐसा बना है कि सारे नेता टीएमसी छोड़कर Bjp ज्वाइन कर रहे हैं, जिनकी बदौलत ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काबिज रही हैं। बहरहाल आपको बता दें, साल भर के अंतराल पर पांच साल पहले भी तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव एक के बाद एक हुए थे। पहले दिल्ली, फिर बिहार और उसके बाद पश्चिम बंगाल। दिल्ली और बिहार में चुनाव हो चुके हैं और जैसा पहले हुआ था वैसे ही नतीजे आए हैं। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल तो बिहार में नीतीश कुमार, दोनों ने ही अपनी कुर्सियां बरकरार रखी हैं। अब ममता बनर्जी की बारी है। धन्यवाद।